जै माता देख, माता दुर्गा की किर्पा आप पर और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। अब मैं आज आपनों को सुनाने जा रही हूँ। विन्योगह, ओम, मध्यम चरित्र के विश्णोरिसी, महालक्ष्मी देवता, उश्रेक चंद, शाकंबरी शक्ति, दुर्गा वीजम, वायू तत्व, यजुर्वेद स्वरूप है। श्री महालक्ष्मी की प्रसनता के लिए मध्यम चरित्र के पाठ में इसका विन्योग है। ध्यान, मैं कमल के आसन पर बैठी हुई प्रसन मुखवाली महिसासुर मर्दनी भगवती महालक्ष्मी का भजन करता हूँ, जो अपने हाथों में अक्षमाला, फरसा, गदा, बान, वज, पदम, धनुष, कुंडिका, दंड, शक्ती, खडग, धाल, संख, घंटा, मधुपात्र, शूल, पाश और चक्र को धारन करती है। रिशी उवाच, रिशी कहते हैं, पुर्वकाल में देवताओं और असुरो में पूरे सो वर्षों तक घोर संग्राम हुआ था, उसमें असुरों का स्वामी महिसासुर था और देवताओं के नायक इंद्र थे, उस युद्ध में देवताओं की सेना महावली असुरों से प महिसासुर इंद्र बन बैठा अब पराजित देवता प्रजापती ब्रह्मा जी को आगे करके उस इस्थान पर गए जहां भगवान शंकर और विश्णु भगवान विराजमान थे देवताओंने महिसासुर के पराक्रम तथा अपनी पराजय का यिथावत ब्रतांत उन दोनो देवेश्वरों से विस्तार पुर्वक कह सुनाया वे बोले भगवन महिसासुर सूर्य इंद्र अगनी वायू चन्रमा यम वरुन तथा अन देवताओं के भी अधिकार को छीन कर स्वैम ही सब का अधिश्ठाता बन बैठा है उस दुरात्मा महिष ने समस्त देवताओं को स्वर्ग से निकाल दिया है अविवे मुनियों की भाती प्रिथवी पर विचरते हैं देट्यों की यह सारी कर्तूत हमने आप लोगों से कह सुनाई है अब हम आप की ही सरण में आए हैं उसके वद का कोई उपाय सोचिये इस प्रकार देवताओं के वच्चन सुनकर भगव विष्णू और शिव ने द्यत्यों पे बड़ा क्रोध किया उनकी भवें तन गई मुह तेड़ा हो गया तब अत्यंत कोप में भरे हुए चक्र पाणी स्विष्णू के मुक से एक महान तेज प्रकट हुआ इसे प्रकार ब्रह्मा शंकर तथा इंद्र आधी अन्या अन्य के सरीर से भी बड़ा भारी तेज निकला वह सब मिलकर एक हो गए महान तेज का वह पुंज जाजवे मान परवस्चा जान पड़ा देवताओं ने देखा वहां उसकी जुआलाएं संपूर्ण दिशाओं में व्याप्त हो रही थी संपूर्ण देवताओं के सरीर से प्रग परनित हो गया और अपने प्रकास से तीनों लोकों में व्याप्त जान पड़ा भगवान संकर का जो तेज था उससे उस देवी का मुख प्रगट हुआ यम्राज के तेज से उनके सिर में बाल निकल आए स्री विष्णु भगवान के तेज से उनकी भुजाएं उत्पन्य ह चन्रमा के तेज से दोनों इस्तनों का और इंद्र के तेज से मध्य भाग कटी प्रदेश का प्रादुर्भा हुआ वरुन के तेज से जंगा और पिंडली तथ प्रिथ्वी के तेज से नितम भाग प्रकट हुआ ब्रह्मा के तेज से दोनों चरण और सूरी के तेज से उन देवी के दात प्रजापती के तेज से और तीनों नेत्र अगनी के तेज से प्रगट हुए थे उनकी भवें संध्या के और कान वायों के तेज से उत्पन हुए थे इस प्रकार अन्या अन देवताओं के तेज से भी कल्यान मैं देवी का आविर्भा हुआ तदंतर समस्त देवताओं के तेज पुंज से प्रगट हुई देवी को देखकर महिसासुर के सताय हुए देवता बहुत प्रसन हुए पिनाक धाड़ी भगवान संकर ने अपने सूल से एक शूल निकाल कर उन्हें दिया फिर भगवान विश्णू ने भी अपने चक्र से चक्र उत्पन करके भगवती को अरपन किया वरुन ने भी संक भेट किया अगनी ने उन्हें शक्ति दी और वायू ने धनुष्ट था बान से भड़े वे दो तरकस प्रतान के सहस्त्र नेत्रवाले देवराज इंद्र ने अपने वज्र से वज्र उत्पन करके दिया और एरावत हाथी से उतार कर एक घंटा भी प्रदान किया यमराज ने काल दंड से दंड वरुन ने पाश प्रजापती ने इसपटिक काक्ष की माला तथा बर्माजी ने कमंडलू भेट किया सूरी के देवी के समस्त रोंप कूपों में अपनी किर्णों का तेज भर दिया काल ने उन्हें चमकती हुई ढाल और तलवार दी छीर समुद्रे ने उज्ज्वल हार तथा कभी जिर्ण ना होने वाले दो दिब वस्तर भेट किये साथ ही उन्होंने दिब चूडामनी, दो कुंडल, कड़े, उज्ज्वल, अर्धचंद्र, सब बाहों के लिए के यूर, दोनों चड़नों के लिए निर्मल नुपूर, गले की सुन्दर हसली और सब अंगुलियों में पहनने के लिए रतनों की बनी अंगुठियां भी दी विश्व कर्मा ने उन्हें अत्यंत निर्मल फरसा भेट किया, साथ ही अनेक प्रकार के अस्त्र और अभेद कवच दिये, इनके सिवा मस्तक और वक्ष अस्तल पर धारन करके कभी न कुमलाने वाले कमलों की मालाएं दी, जलदी ने उन्हें सुन्दर कमल का फूल भेट किय हिमाले ने सवारी के लिए सिंग तथा भातिभात के रत्न समर्पित किये, धना ध्यक्ष कुवेर ने मधूर से भरा पान पात दिया, तथा संपुन नागों के राजा, शेस ने जो इस प्रित्वी को धारन करते हैं, उन्हें बहु मुल्य मणियों से विभूसित नाग हार भीट दिया, इसी प्रकार अन देवताओं ने भी आभोशन और अस्त सस्त देकर देवी का सम्मान किया, तथ पैस्चात उन्होंने बार अंबार अठा हास पुर्वक उच्छ स्वर से गर्जना की, उनके भैंका नाद से संपून आकास गुंज उठा, देवी का यह अत्यंत उच्छ स्वर से क्या हुआ सिंग नाद कहीं समान ना सका, आकास उनके सामने लगु प्रतीत होने लगा, उससे बड़े जोड की प्रतिधनी हुई, जिसे संपून विश्व में हल्चल मच गई, और समुद्र काप उठे, प्रिथवी डोलने लगी, और समस्त परवत हिलने उस समय देवताओं ने अत्यंत प्रसनता के साथ सिंग वाहनी भवानी से कहे, धे देवी तुम्हारी जै हो, साथ ही महर्शियों ने भ्यक्ति भाव से विनम्र होकर उनका इस्तवन किया, संपून त्री लोकी को शोब ग्रस्त देख, दैत गण अपनी समस्त सेना को कवच आ थ्यार लेकर सहसा उठ खड़े हुए, उस समय महिसासुर ने बड़े क्रोध में आकर कहा, आहा, यह क्या हो रहा है, फिर वह संपून असरों से घिर कर, उस सिंगनाद की ओर लक्ष करके दोड़ा, और आगे पहुँचकर उसने देवी को देखा, जो अपनी प्रभासे तीन में रेखा से खिच रही थी, तथा वे अपने धनुस की टंकार से सातों पातालों को छुप्द किये देती थी, देवी अपनी दसों, हजारों भुजाओं से संपून दिशां को आक्षादित करके खड़ी थी, तदंतर उनके साथ देत्तों का युद छुड़ गया, नाना प्रकार के अस्त सस्त्रों के प्रकार से संपून दिशाएं उदभाशित होने लगी, चिशुर नामक महान असुर महिसासुल का सेना नायक था, वह देवी के साथ युद करने लगा, आने देत्तियों की चतुरंगनी सेना साथ लेकर चामर भी लड़ने लगा, साथ हज्जा रथियों के साथ आकर उदगर नामक महादैते ने लोहा लिया, एक करोड रथियों को साथ लेकर महाहनू नामक दैते युद करने लगा, जिसकी रोएं तलवार के समानती खे थे, वह असी लोमा नामका महादैते, पांच कडोर रथी सेनिकों सहित युद्धू में आडटा साथ लाख रथियों से घिरा हुआ बास्कल नामक देत भी उस युद्ध भूमी में लड़ने लगा परिवारित नामक राक्षस, हाथी सवार और घुर सवारों के अनेक दलों तथा एक कडोर रथियों की सेना लेकर युद्ध करने लगा विडाल नामक देत पांच अरव रथियों से घिरकर लोहा लेने लगा इसके अतरेक्त और भी हजारों महा देत रथ, हाथी और घोडों की सेना को साथ लेकर वहां देवी के साथ युद्ध करने लगे स्वेम महिसासूर उस रणभूम में कोटी कोटी सहस्तर रत हाथी और घोणों की सेना से गिरा हुआ खड़ा था वे दैते देवी के साथ तोमर, भिंदिपाल, शक्ति, मूशल, खड़ग, परशू और पटिस आधी अस्त सस्तों का प्रहार करते हुए युध कर रहे थे कुछ दैतियों ने उन पर शक्ति का प्रहार किया, कुछ लोगों ने पांश फेके, तता कुछ दूसे दैतियों ने खड़ग प्रहार करके देवी को मार डालने का उद्योग किया देवी ने वी क्रोध में भर कर खेल खेल में ही अपने अस्त सस्तों की वर्षा करके दैतियों के वे समस्त अस्त सस्त्र काट डाले, उनके मुख पर परिश्रम या थकावट का रंच मात्र भी चिन नहीं था देवता और रिशी उनकी इस्तुती करते थे और वे भगवती परमेश्वरी दैतियों के शरीरों पर अस्त सस्तों की वर्षा करती थी देवी का वाहन सिंग वी क्रोध में भरकर गर्दन के बालों को हिलाता हुआ, असुनों की सेना में इस प्रकार विच्रने लगा, मानों वनों में दावा नल फैल रहा हो रण हुवी में दैतियों के साथ युद्ध करती हुई अंबिका देवी ने जितने निह स्वास छोड़े, वे सभी ततकाल सेकणों हजारों गणों के रूप में प्रगट हो गए और परशु, भिंदिपाल, खडग तथा 25 आदी अस्त्रों द्वारा अस्त्रों का सामना करने लगे देवी की सक्ति से बढ़े वे वे गण अस्त्रों का नाश करते हुए नगाड़ा और शंख आदी बाजे बजाने लगे उस संग्रा महसों में कितने ही गण, मिदंग बजा रहे थे तदंतर देवी ने तिशूर से गदाशे, शक्ति की वर्सा और खडग आदी से शेकणों महा दैत्यों का संगार कर डाला कितनों को घंटे के भेंकर नाज से मुर्चित करके मार डाला बहुतेरे दैत्यों को पाश से बान्ध कर धरती पर घसीटा, कितने ही दैत्यों उनकी तीखी तलवार की मार से दो दो ट कड़े हो गए कितने ही गदा की चोट से घायल हो धरती पर सो गए कितने ही मूसल की मार से अत्यंत आहत होकर रक्त ववन करने लगे कुछ दैत शूल से छाती फट जाने की कान प्रिथवी पर धेर हो गए उस रण आंगर में बान समोहों की व्रेष्ट से कितने ही असुनों की कमा तूट गई बाज की तरज पटने वाले देवी पिंड़क के दैतगर अपने प्राणों से हाथ धोने लगे किने की बाहें छिन भिन हो गई कितनों की गर्दन कट गई कितने ही दैत्यों के मस्तक कट कट कर गिरने लगे कुछ लोगों के शरीर मद्ध भाग में ही विद्यन हो गई कितने ही महा देत जांगे कट जाने से प्रिथवी पर गिर पड़े कितनों को ही देवी एक बाँ एक पैर और एक नेत्रवा ले करके दो तुकडों में चीर डाला कितने ही देते मस्तक कर जाने पर भी गिर कर फिर उड़ जाते और केवल धड़ के ही रूप में अच्छे अच्छे हत्यार हाथ में ले देवी के साथ युद्ध करने लगते दूसरे कवंध युद्ध के बाजों की ले पर नाचते थे कितने ही बिना सिर के धड़ हाथों में खड़ग शक्ती और रिस्टी के लिए दोड़ते थे तथा दूसरे दूसरे महाद्यत ठैरो ठैरो यह कहते वे देवी को युद्ध के लिए ललकारते थे जहां वह घोर संग्राम हुआ था वहाँ की धर्ती देवी की गिराईवे रत हाथी घोड़े और असरों की लासों से ऐसी पट गए थी कि वहाँ चलना फिरना असंभव हो गया था देत्यों की सेना में हाथी गोड़े असरों के सरी से इतनी अधिक मात्रा में रक्त पात हुआ था कि थोड़ी ही देर में वहाँ खून की बड़ी बड़ी नदिया बहने लगी जगदंबा ने आसरों की विश्याल सेना को छण भड़ में नश्ट कर दिया ठीक उसी तरह जसे त्रण और काट के भारी धेर को आग कुछी ही छणों में भस्म कर देती है और वह सिंग भी गर्दन के बालों को हिला हिला कर जोर जोर से गर्जना करता हुआ देत्यों के सरीर को मानों उनके प्राण चुने ले रहा था वहां देवी के गणों ने भी उन देत्यों के साथ ऐसा युद्यक्या जिससे आकास में खड़ेवे देवतागण उन पर बहुत संतुष्ठवे और फूल बरसाने लगे इस प्रकार स्री मारकंडे पुराण में सावनी मनमंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्मे में महिसासुर की सेना वद नामक दूसरा अध्याय पूरा हुआ मातारानी की जैहो बोले बाबा की जैहो मेरा ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो किरपया लाइक जरू करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन दवाना ना भूलिएगा धन्यवाद